Question number 58, two cones with same base. दो कोन है जिनका बेस सेम का मतलब पता है क्या हुआ? आई थिंक उनकी radius सेम है। सेम base radius, जिनकी radius है 8 और उनकी जो height है वो है 15। ओके, दो दोनों कोन बराबर हैं। कल को volume कहेगा, वैसे आज ही कहेगा, volume कहेगा या सरफेस कहेगा, तो 2 से मल्टीप्लाई कर सकते हो। Are join together along their bases, तो बेस के अलोंग मतलब बेस के साथ साथ उन Cones को जोड़ा गया है। कोन दोनों ही कैसी हैं? बराबर हैं। इसका आर कॉमन हो गया बेसिकली, और इसकी height सब बराबर है। देखते हैं आगे मांग क्या रहा है। इसे ज्वाइन कर दिया गया हमने, ठीक है ना। बताओ क्या छुप गया, क्या छुप गया बताओ? बेस छुप गया, पाई आर स्क्वायर छुप गया, है ना। चलो देखते हैं। Surface Area बताओ, the shape so formed, जो शेप बनाई है उस शेप का Surface Area. वैसे volume अगर मांगता तो क्या करते? इसकी volume प्लस इसकी volume, volume में तो कोई फर्क नहीं आता ना, माइनस तो नहीं करते, टोटल तुम्हारी कैपेसिटी बढ़ गई। Surface Area का मतलब टोटल कितना दिखाई देगा अब आपको। देखो टोटल में बच्चा क्या करता है, T S A of cone plus T S A of cone, sir दोनों को कंबाइन कर दिया, टोटल निकाल दो। सर वो तो टोटल मांग रहा है, बच्चे कई बार कहते हैं सर वो तो टोटल Surface Area मांग रहा है ना। बेटा वो बेस नहीं दिखेगा, एक तो सी एस ए दिखेगा कोन का पक्का, सी एस ए दिखेगा, यहाँ का भी सी एस ए दिखेगा, बेस नहीं दिखेगा, वो तो जुड़ चुके हैं फेविकोल से, बेस नहीं दिखेगा। सो द volume of जो भी शेप बनी है, तो C S A of basically twice of C S A of cone. बेटा सी एस ए का फॉर्मूला पता है, एक बार आप लोगों को बताओ अगर पता है तो। कर्व Surface Area यानी कि इट में it pi R L, curve क्या होता है पाई आर एल, तो 2 मल्टीप्लाई ट्वाइस हो रहा है बेसिकली सब कुछ। आर मतलब radius कितनी है, 8 है, एल नहीं पता सर हमें, तो एल नहीं पता तो R square H square. R कितना है, देखो आर कितना दिया है 8 और height दी है 15, तो 8 का भी स्क्वायर करो, 15 का भी करो, 64 और 15 का होगा 225, इसमें 64 ऐड करो, 9 8 17 आ गया फिर तो एल। चलो अब करें आगे फिर, बेटा इन सब की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, है ना, पाई की कोई डिमांड तो नहीं है, नहीं है। चलो तो अब कर लेते हैं, 44 की किससे, 8 से, और फिर 17 से, और फिर हम 7 से काट देंगे। अभी तो नहीं कटेगा ना कुछ 7 से, कोई बात नहीं। चलो यार 44 की 8 से करवाओ, 8 4 जा 32, 8 4 जा फिर से 32, पर इसमें 32 में ऐड करो 3, यानी कि 35।
352 में अब 17 की मल्टीप्लाई लगा देंगे, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव पर थर्टी सिक्स हो गया अब, और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन मैं ऐड करूँ थ्री यानी कि टू फोर। अब इसकी वन से करूँगा तो यार वही सेम आ जाएगा, फोर एट नाइन और फाइव, सो फाइव नाइन एट फोर की डिवाइड सेवन से। कई बार मैंने देखा बच्चा ना कैलकुलेशन करते टाइम इधर उधर कुछ कर देता है डिजिट्स को, तो ध्यान रखना भाई, कैरी प्लस करना और बहुत सारी चीज़ें हैं। इसका एक ही आंसर है सर, इसमें इंप्रूव कैसे हुए, प्रैक्टिस, सिर्फ प्रैक्टिस चाहिए। चलो इसे कैंसिल आउट करवाओ, सेवन की टेबल में फाइव कभी नहीं आएगा, फिफ्टी नाइन से कम बताओ क्या आएगा। सेवन सिक्स जा, सेवन नाइन जा फिफ्टी फोर, सेवन नाइन जा कितना होता है सिक्सटी थ्री, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स। कितने कैरी गए बताओ, कितने कैरी इसके पास गए, आठ से मिलने कितने कैरी गए, थर्टी एट हो गया। सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फिर से थ्री कैरी गए थर्टी फोर, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। पता है आगे का बहुत इंपॉर्टेंट होता है एक डिजिट तक। बन रहा था थर्टी फोर, बन रहा था थर्टी फोर और मैंने भेज दिया सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, तो छः कैरी वहां शिफ्ट हुए, सिक्सटी बना। सिक्सटी से कम सोचो क्या आता है सेवन की टेबल में, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फिर फोर्टी बचा, तो इतना इनफ है बस। So this is the surface area. तो मैंने यहाँ सेंटीमीटर स्क्वायर लगाया क्योंकि ऊपर वाला दिखेगा और ये नीचे वाला ये नहीं दिखेगा भाई, ये तो जुड़ गए हैं, ठीक है ना। कुछ माइनस नहीं करना क्योंकि लगाया ही कर्व है, ऊपर वाला और नीचे वाला। कर्व में तो कभी बेस आता ही नहीं है, पाई आर स्क्वायर आएगा ही नहीं, टोटल में आ जाता है। तभी तो टोटल का formula pi R L pi R square, तो बच्चा कॉमन करके फिर आंसर बताता है कि क्या होता है फॉर्मूला, है ना। तो प्लीज ध्यान रखना यार। ये था क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट।